Hello guys, welcome to Education Adda. उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, आने वाली वीडियो को मिस ना करने के लिए बेल आइकॉन दबाएँ। तो हमने ncert कंप्लीट कर ली थी सिक्स्थ और सेवन्थ की ज्योग्राफी की, और आज हम करने वाले हैं एट्थ क्लास की ज्योग्राफी, जो कि हम इसे भी जल्दी ही कंप्लीट कर लेंगे। आप हमारे साथ बने रहें वीडियो के एंड तक, हम इस लेसन को पूरी अच्छी तरह से समझेंगे। तो आज का जो हमारा लेसन है क्लास एट्थ का, ये फर्स्ट लेसन है जो कि ज्योग्राफी का लेसन है, और इस लेसन का नाम है रिसोर्सेज। रिसोर्सेज क्या होते हैं? संसाधन। अब ये संसाधन होते क्या हैं? कोई भी चीज़, कोई भी वस्तु जो हमारे लिए उपयोगी है, जैसे कि हमारे पास पेन हो सकता है, जैसे हम स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं, या फिर कोई और काम करने वाले, जॉब करने वाले लोग हैं, उन वो दैनिक जीवन में वो कौन-कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि वो नेचुरल गैस का इस्तेमाल कर रहे हैं गैस के रूप में, और वो गाड़ियों में पेट्रोल डलवा रहे हैं या डीजल का यूज़ कर रहे हैं, वो पेन का यूज़ कर रहे हैं, मोबाइल का यूज़ कर रहे हैं। ये सभी है क्या? ये सभी संसाधन ही तो हैं, ठीक है। अभी हम इन्हीं के बारे में पढ़ेंगे कि संसाधन होते क्या हैं, इनका निर्माण कैसे होता है, संसाधन कितने प्रकार के होते हैं, इनका इस्तेमाल कैसे किया जा सक-, जाता है, इनका जो संसाधनों का हम गलत इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं, संसाधनों को बर्बाद कैसे कर रहे हैं, इनको हम कैसे बचा सकते हैं, इन सभी बातों का हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने चैप्टर को। तो रिसोर्सेज, रिसोर्सेज को हम यूटिलिटी, यूटिलिटी क्या होती है कि कोई भी वस्तु, कोई भी वस्तु को हम जब प्रयोग करते हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, वो हमें कि कोई भी वस्तु है अगर वो हम उसका उपयोग कर रहे हैं अपने फ़ायदे के लिए, ठीक है, और वो हमें उपयोगी दे रही है, यूटिलिटी दे रही है, तो वो रिसोर्सेज हैं वो, ठीक है। और वैल्यू क्या होती है? वैल्यू किसी चीज़ का मूल्य, वैल्यू कीमत क्या होती है किसी भी चीज़ की, जैसे कि जो मेटल्स हैं, मेटल्स की इकोनॉमिक वैल्यू होती है कि जैसे कि अगर हमने आयरन, कोई भी चीज़ हम खरीदते हैं उसमें आयरन का यूज़ किया गया है तो वो हमें चीज़ के पैसे देने पड़ेंगे। अगर वही कोई ब्यूटीफुल सीन है, कोई लैंडस्केप है, कोई दृश्य है, कोई नज़ारा है, तो उसके लिए हमें पैसे क्या देने पड़ेंगे कि उसकी कोई इकोनॉमिक वैल्यू नहीं है। पर, पर ये ह्यूमन जो, ह्यूमन की जो सेटिस्फैक्शन होती है, जो नीड्स होती हैं, ज़रूरतें होती हैं, उनको ये दोनों ही शांत करती हैं। अभी जैसे कि आपके घर में कुछ, हमारे घर के जो बड़े लोग होते हैं उनके पास घरेलू नुस्ख, नुस्खे होते हैं, जैसे कि हमारे ग्रैंड मदर हो गए, हमारी दादी जी हो गए, उनके पास कुछ ऐसे नुस्खे होते हैं कि वो हमें बीमारियों से बचाते हैं। जैसे कि अगर हमें बुखार चढ़ गया है तो उन्होंने कोई घरेलू नुस्खा बता देना है कि अच्छा बच्चे को ऐसे ये चीज़ पिला दो तो वो बच्चा ठीक हो जाएगा। क्या उसकी कोई कीमत है? यूज़फुल तो वो भी है हमारे लिए, पर वो हमारे लिए यूज़फुल है, फिर उसकी कोई कीमत क्यों नहीं है? क्योंकि उसका पेटेंट नहीं किया हुआ। पेटेंट क्या होता है? पेटेंट एक टाइप का राइट होता है कि अगर हम किसी चीज़ का अगर हम निर्माण करने लग जाते हैं कि हम पेटेंट एक राइट होता है कि हम इसको एक मेडिसिन बना देते हैं और पेटेंट का अधिकार कर लेते हैं, ठीक है, तो वो चीज़ को हम इकोनॉमिकली क्या कर सकते हैं, वो इकोनॉमिकली वो चीज़ वैल्यूएबल हो जाती है, उसकी कीमत हो जाती है। तो हम इसके बारे में देखेंगे और आगे कि जो दो फैक्टर्स हैं किस चीज़ के, कि किसी रिसोर्सेज को, रिसोर्सेज के डेवलपमेंट के लिए टाइम एंड टेक्नोलॉजी, समय और प्रौद्योगिकी, ये जो ये दोनों चीज़ें हैं ये किसी रिसोर्सेज को, रिसोर्सेज में बदलाव के लिए, किसी संसाधन में बदलाव के लिए बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदार हैं। कैसे? जैसे कि टेक्नोलॉजी वैसे होती क्या है, the application of latest knowledge and skill in doing और मेकिंग थिंग्स, कि हम हमारे पास किसी चीज़ को बनाने की या इस्तेमाल करने की कितनी ज़्यादा जानकारी है, कितनी ज़्यादा नॉलेज है, हम उस रिसोर्सेज का करेंगे क्या अगर हमें यही नहीं पता कि वो रिसोर्स को हमने इस्तेमाल कैसे करना है। अगर हमें यही नहीं पता कि ये जो मिट्टी है इसमें हम खेती भी कर सकते हैं, पहले भी किसी मनुष्य ने ही खेती की होगी, आदि मानव ने खेती की थी पहले पहले, तो उनको कैसे पता लगा? अगर वो उसको पता ही ना चले कि ये इसमें खेती कर सकते हैं तो फिर वो संसाधन हम उसे कह सकते हैं? नहीं कह सकते। People themselves are the most important resources. जो मनुष्य हैं वो अपने आप में ही संसाधन है। अब आप सोचोगे मनुष्य कैसे संसाधन हो सकते हैं? जैसे कि देश में संसाधन होते हैं, पेट्रोलियम एक संसाधन है, हमारी धरती है वो एक संसाधन है, हवा एक संसाधन है, और जितनी भी चीज़ें हैं वो सभी एक संसाधन है। पर ये मनुष्य जो ह्यूमन बींग्स है वो कैसे संसाधन हो सकते हैं? तो मैं आपको बताता हूँ कि ये जो ह्यूमन बींग्स हैं उन संसाधनों का जो इस्तेमाल है वो उन ह्यूमन बींग्स ने ही तो करना है। जैसे कि अफ्रीका जैसे कंट्रीज़ है, विश्व के सबसे गरीब देशों में से ये गिनी जाती है। क्यों गिनी जाती है? उनके पास क्या संसाधनों की कमी है? नहीं, ऐसा नहीं है। विश्व की सबसे बड़ी जो हीरे की खानें हैं किम्बरले में, वो अफ्रीकाज में है, और वहाँ पर कितने सारे ऐसी जगह हैं, वहाँ पर सोना और बहुत सारी चीज़ों के वहाँ पर रिजर्व मिलते हैं, पेट्रोलियम के वहाँ पर रिजर्व मिलते हैं। फिर भी अफ्री अफ्रीका गरीब है। क्यों गरीब है? अफ्रीका कॉन्टिनेंट के बारे में हमने कल कल हमने पढ़ा था। फिर भी अफ्रीका गरीब क्यों है? क्योंकि वहाँ के जो रिसोर्सेज हैं वो अच्छे से इस्तेमाल किए ही नहीं गए। उनका अगर कोई रिसोर्सेज जो हैं, उनके जो वहाँ के लोग हैं, मनुष्य भी तो संसाधन है, अगर मनुष्य उन संसाधनों का अच्छे से प्रयोग करेंगे नहीं तो वो फिर रिसोर्सेज कैसे कहलाएंगे? तो ये जो आइडियाज़ होते हैं, क्या इस मनुष्यों के जो आइडियाज़ होते हैं, जो नॉलेज होती है, जो इन्वेंशन होती हैं, जो आविष्कार किए गए हैं और जो खोजें की गई हैं, यही जो रिसोर्सेज हैं, संसाधनों को क्या बनाती हैं? मोर यूज़फुल बनाती हैं। क्या बनाती हैं? बहुत ही उपयोगी बनाती हैं। मनुष्य क्या है? मनुष्य भी एक प्रकार के संसाधन ही है। ये मनुष्य है, मनुष्य ही तो इन संसाधनों को अच्छे ढंग से प्रयोग करेंगे। अब एक छोटी सी लैंड है, ठीक है, अब उस लैंड में कितनी हम फसल उगा सकते हैं, अब ये हम पर निर्भर करता है कि उस छोटी सी जगह में हम कितना ज़्यादा या कितना कम फसलों को उगा सकते हैं। डेवलपमेंट किया जा सकता है, जैसे कि पहले बड़ी सी जगह में इतनी ज़्यादा फसल नहीं उगाई जाती थी जितनी आज के टाइम में उगाई जाती है। पहले के टाइम में क्या था कि पहले इतनी मोटी मोटी बीज वाले, जो कि मोटे अनाज वाले बीजों को नहीं उगाया जाता था। फिर साइंटिस्ट आए, उन्होंने क्या किया, ये जो अनाज के जो बीज होते हैं इनमें साइंटिफिक रिसर्च की और इन बीजों को ऐसा बना दिया कि इसमें जब भी लोग, जब भी फार्मर्स होते हैं उनको जब उगाते हैं तो उनके जो बीज होते हैं, जो भी अनाज उगा, उगता है वो और ज़्यादा मोटा उगता है। तो ये हमें क्या समझ आ रहा है कि ये मनुष्य ही हैं, जो साइंटिस्ट हैं ये भी तो मनुष्य ही हैं, ये भी ह्यूमन बींग्स हैं, जिन्होंने इनको इतना ज़्यादा क्या किया है, इनका ज़्यादा इतना विकास किया है। धीरे धीरे जैसे कि इलेक्ट्रोसिटी, हाइड्रो इलेक्ट्रोसिटी, इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल किया जाने लगा। इसी तरह पहले पहिए की खोज नहीं हुई थी, तो जब पहिए की खोज हुई तो फिर धीरे धीरे लोगों ने घर पे खाना बनाना शुरू किया। इसी तरह हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल होना शुरू हुआ, फिर एनर्जी ऊर्जा का इस्तेमाल शुरू किया गया। इसी तरह धीरे धीरे अगर आप देखोगे तो जो नेसेसिटी है is the mother of invention है, कि जैसे जैसे हमें ज़रूरत पड़ती जाती है हम नई नई चीज़ों का आविष्कार करते जाते हैं। अगर उस टाइम में ये इतने आविष्कार ना हुए होते तो हमें आज इतनी चीज़ें देखने को नहीं मिलती। फिर ये सारा विकास किया किसने है? ये सारा विकास मनुष्यों ने, ह्यूमन बींग्स ने किया है। तो हमें ये पता लगता है कि मनुष्य भी एक प्रकार के संसाधन है। अब हम देखेंगे टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज, जो रिसोर्सेज हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, संसाधन है जो। एक तो हो गए हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हो गए, प्राकृतिक संसाधन हो गए। एक हो गए ह्यूमन बेड, ह्यूमन मेड, जो कि मनुष्यों ने बनाए हैं। एक हो गया ह्यूमन, कि जो मनुष्य खुद ही हैं। अब ह्यूमन मेड की तो बात छोड़िए, नेचुरल रिसोर्सेज का हम करेंगे क्या अगर ह्यूमन इनका इस्तेमाल करेंगे ही नहीं, ह्यूमन उनको बताएंगे नहीं कि अच्छा ये नेचुरल रिसोर्सेज हैं, प्राकृतिक संसाधन है, हम इनका प्रयोग करेंगे। तो देखेंगे हम नेचुरल रिसोर्सेज पहले होते क्या हैं। नेचुरल रिसोर्सेज प्राकृतिक संसाधन वो संसाधन होते हैं that are drawn from nature without much modification are called natural resources, कि जिनकी ज़्यादा मॉडिफिकेशन नहीं की गई होती, जिनको ज़्यादा तब्दील नहीं किया गया होता, सीधा प्राकृतिक से सीधे हम निकाल लेते हैं। जैसे अगर हम जो हवा में सांस ले रहे हैं तो क्या हवा है ये क्या संसाधन नहीं है? अगर हवा नहीं नहीं रहेगी तो इंसान जीवित ही नहीं रहेगा, ह्यूमन बींग्स नहीं जी पाएंगे। तो ये हवा भी क्या है, एक संसाधन है। वाटर, जो वाटर है, जल है, जल को, जल की कितनी इंपॉर्टेंस है ये हम सभी जानते हैं। अगर दो दिन हमें जल ना मिले तो हम मरने वाले हो जाएंगे, हम जीवित नहीं रह सकते बिना जल के। और ये जल मिलता कहाँ पर है? रिवर्स से, लेक्स से, ठीक है। और और क्या क्या हो गए नेचुरल संसाधन में? जो प्राकृतिक संसाधन है, मिनरल, जो खनिज पदार्थ हैं और जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, ठीक है, प्राकृतिक संसाधन, ये सभी क्या बनाते हैं? हमें एक प्राकृतिक संसाधन बनाते हैं जिनको सीधा प्रकृति ने हमें दिया है। ये हमें फ्री गिफ्ट है एक हिसाब से, हमें अगर फ्री मिल रहे हैं इसलिए हम इनकी कदर नहीं करते। अगर हमें फ्री में कोई चीज़ मिलती है तो हम उसका अच्छे से रिस्पेक्ट नहीं करते, उसको बर्बाद करते हैं। तो ये हमें नेचुरल ने, नेचर ने ये सभी चीज़ें दी हैं, तो हमें इनका ध्यान से इस्तेमाल है, यूज़ है, वो करना चाहिए। अब ये जो प्राकृतिक संसाधन है इनको भी दो भागों में बांटा हुआ है, जैसे कि एक हो गया रीन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल। इसको क्या कहते हैं? नवीकरणीय और गैर नवीकरणीय। अगर नवीकरणीय रिन्यूएबल रिसोर्सेज अगर आप नाम से समझ रहे हैं तो ये शायद दोबारा बन जाते होंगे, जैसे कि रीन्यूएबल लिखा हुआ है, रीन्यूएबल मतलब ये दोबारा से बन जाएंगे। जैसे एग्जाम्पल क्या हो सकती है, जैसे कि वाटर है। चलो वाटर तो वैसे भी वाटर का जो स्तर है वो भी घटता जा रहा है, पर फिर भी जो हमारी हमारे प्लेनेट पे, हमारे अर्थ पे ये कभी वाटर है वो कभी कम नहीं होता, वो सेम मात्रा में रहता है। फिर भी हमें वाटर को ध्यान से इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे कि लैंड है, लैंड लैंड भी वैसे एक रीन्यूएबल रिसोर्सेज ही है, बट इसका भी हमें ध्यान से इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ये जो इरोजन है, जब भी बारिश आती है तो इसकी जो ऊपरी परत है वो बहकर कहीं और चली जाती है। फिर भी रिन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं, इसमें मेन कौन कौन से आते हैं, जैसे कि हवा होगी। हवा भी क्या कभी ख़त्म हो सकती है? क्या हमें ऑक्सीजन की कमी हो सकती है? नहीं होगी। और जैसे कि सनलाइट है, सनलाइट का हम एनर्जी में किसी भी सोलर प्लांट में किसी का भी कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। जो सनलाइट है, सूर्य की किरणें हैं, वो कभी ख़त्म नहीं होंगी। जैसे कि विंड्स, विंड्स एनर्जी, जो कि विंड्स पवन चक्कियाँ लगी होती हैं, उनका इस्तेमाल हम इलेक्ट्रिसिटी पैदा करने में करते हैं, तो क्या वो कभी ख़त्म होगी? नहीं ख़त्म होगी। ये कुछ टाइम के बाद अपने आप ही वापस आ जाते हैं, इनका निर्माण हो जाता है दोबारा से, इनको ज़्यादा समय नहीं लगता। पर जो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, आपको यहाँ दिख रहा होगा नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, गैर नवीकरणीय संसाधन, ये कौन से संसाधन है जो भी बहुत ही थोड़ी मात्रा में है, और ये एक बार अगर ख़त्म हो गए तो इनका जो, इनको हजारों साल, लाखों साल इनको दोबारा बनने में लग जाएंगे। जैसे कि जो पेट्रोलियम है, पेट्रोलियम हो गया, नेचुरल गैस हो गई, और ईंधन हो गया, जैसे कि फॉसिल फ्यूल्स हो गए या कोयला हो गया, कोल जिसे कहते हैं। ये सभी क्या है, एग्जाम्पल्स हैं किसके, नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज के। अब अगर ये एक बार ख़त्म हो गए तो इनको बहुत टाइम लग जाएगा बनने में। अगर वही हम रीन्यूएबल रिसोर्सेज की बात करें, नवीकरणीय संसाधनों की, तो उनको ज़्यादा समय नहीं लगता दोबारा से बनने में। अभी हम बात करेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, जो इनकी, इनका जो, इनकी जो, इनका बंटवारा है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन है, नेचुरल रिसोर्सेज का कि यहाँ कहाँ कहाँ पाए जाते हैं और ये किस बात पे निर्भर करता है, कौन सी बातें डिटरमाइन करती हैं कि यहाँ पर ये नेचुरल रिसोर्सेज होगा। तो ये मेन है टेरेन, कि वहाँ पर स्थलाकृति कैसी है, क्या वहाँ पर पर्वत है, क्या वहाँ पर डेजर्ट है, क्या वहाँ पर मरुथल है, या वहाँ पर सिर्फ पठार है। ठीक है, ये सभी बातें हैं। और वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, वहाँ पर क्लाइमेट, वहाँ की जलवायु कैसी है, वर्षा ज़्यादा होती है, वर्षा कम होती है, या बिल्कुल ही सूखा होता है, जैसे कि सहारा रेगिस्तान में था जो कि अफ्रीका में है, या फिर जो थार मरुस्थल है राजस्थान में, या फिर जो कि तिब्बत पट, जो हमारा लद्दाख में जो था, कौन सा लद्दाख में जो रेगिस्तान जो डेजर्ट है वो वो किस प्रकार का है, वहाँ पर कैसी जलवायु पाई जाएगी, वहाँ पर कैसे संसाधन मिलेंगे, ये सभी बात किस पर निर्भर करती है, फिजिकल फैक्टर, कि वहाँ की जो भौतिक स्थिति है वो कैसी है, भौगोलिक स्थिति, और एल्टीट्यूड वो कितनी ऊंचाई पर स्थित है, एल्टीट्यूड क्या होती है, ऊंचाई। तो ये सभी बातें हैं वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज की, वो जो रिसोर्सेज हैं, कोई विशेष रिसोर्सेज है वो कहाँ पर कितनी मात्रा में कितना कितना मिलेगा और कैसा रिसोर्स मिलेगा, ये सभी बातें किस पर डिपेंड करती हैं, ये वहाँ के इन तीन चीज़ों पर, तीन चार चीज़ों पर ये फैक्टर हैं, कारक हैं, इस पर निर्धारित करती हैं। और ये जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज है ये क्या है, अनइक्वल है, असमान है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो फैक्टर हैं वो बहुत ही अलग-अलग प्रभावित करते हैं, अलग-अलग ढंग से प्रभावित करते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो अगर क्लाइमेट अलग होगा तो वहाँ पर रिसोर्सेज भी अलग पाए जाएंगे, इसलिए यहाँ पर ये सभी बातें वेरी करती हैं। अब हम देखेंगे human made resources. Human made resources नाम पढ़ने से ही हमें पता लग रहा है, सब पॉइंट देखने से ही पता लग रहा है कि ये जो ह्यूमन मेड रिसोर्सेज हैं, कि जो रिसोर्सेज मनुष्यों ने बनाए हैं, ह्यूमन बींग्स ने जो रिसोर्सेज बनाए हैं, उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम ह्यूमन मेड रिसोर्सेज कहते हैं। और जैसे कि आयरन ओर है, आयरन ओर तब तक रिसोर्सेज नहीं था जब तक मनुष्यों ने, ह्यूमन बींग्स ने उनको निकालना नहीं सीखा, उनको जब तक आयरन बनाया नहीं, उसको खुद को निकाला नहीं, इस्तेमाल नहीं किया, तब तक वो हम उसको कैसे रिसोर्सेज कह सकते हैं। अभी बात करेंगे कि ये जो लोग हैं, use natural resources to make buildings, और ये लोग क्या करते हैं, इन्हीं संसाधनों का प्रयोग करते हैं, प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग किसमें करते हैं, बिल्डिंग्स बनाने के लिए। अब बिल्डिंग्स को, भले ही बिल्डिंग्स को हमने नेचुरल रिसोर्सेज की मदद से बनाया, पर बनाया तो मनुष्यों ने ही है, ह्यूमन बींग्स ने ही बनाया, तो हम इनको प्राकृतिक संसाधन नहीं कहेंगे, इनको हम ह्यूमन मेड रिसोर्सेज यानी कि मनुष्यों द्वारा बनाए गए संसाधन कहेंगे। और bridges, roads, machinery and vehicles, ये सभी रिसोर्सेज हैं, इनको किसने बनाया है, मनुष्यों ने बनाया है, इनको हम ह्यूमन मेड रिसोर्सेज कहते हैं। जो टेक्नोलॉजी है ये भी ह्यूमन मेड रिसोर्सेज ही है कि हम किसी चीज़ को बनाने के लिए जो भी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सभी क्या हैं, ये सभी मनुष्यों ने ही बनाई हैं। अब हम देखेंगे human resources, human as a resources, कि मनुष्य एक संसाधन की तरह कैसे काम करता है। अब इन नेचर जो हमारे देश में जितनी प्राकृतिक संसाधन है, अब इसको बताएगा कौन? क्या अगर वहाँ पर कोई आदमी नहीं रहेगा, कोई इंसान नहीं है वहाँ पर किसी भी कॉन्टिनेंट पर, जैसे अफ्रीका है, वहाँ पर अगर लोग ही नहीं रहेंगे तो उन संसाधनों का कोई प्रयोग कैसे करेगा? तो ये क्या है कि जो in best use of nature है, इसको कौन इस्तेमाल करेगा? इनको करेगा इंसान, इस्तेमाल करेगा। कैसे इस्तेमाल करेगा? अपनी नॉलेज, स्किल या टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके, अपना दिमाग लगाएगा कि इनको कैसे इस्तेमाल करना है। अपार्ट फ्रॉम इट हम एक और बात देखते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज। ह्यूमन रिसोर्सेज क्या है कि abilities and refers to the number of quantity and abilities of the people, though there are differing and differing views regarding treatment of humans as a resources, one cannot deny the fact that the skill of human that help in transferring the physical material into valuable resources। कि इन बातों पर बहस छिड़ी रहती है कि ह्यूमन को रिसोर्सेज माना जाना चाहिए कि नहीं माना जाना चाहिए। तो ये ऑब्वियस सी बात है कि ह्यूमन रिसोर्सेज हैं तभी तो वो इन प्राकृतिक संसाधनों का इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर वो नहीं होंगे तो इनका इस्तेमाल करेगा कौन? यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये यहाँ पर एक मैडम दिख रही हैं, ठीक है, डॉक्टर हैं। तो इन्होंने पढ़ा कि जो crops ruined due to drought, can I find a solution, कि जो फसल थी वो तबाह हो गई, ठीक है। तो इन्होंने पढ़ाई पढ़ाई की और इन्होंने फिर लोगों को आपको बताया कि हाँ भी ये जो thanks that's all to the knowledge, education and skill we could find a solution, कि ये एजुकेशन ही तो है जिसने इस बात का सोल्यूशन बताया, ठीक है। फिर ये मनुष्य ही तो हैं कि जो इस बात का सोल्यूशन बता रहे हैं कि हाँ ये प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व की जा सकती है। अगर ये नहीं बताते तो फिर ये जो प्राकृतिक संसाधन है फिर उनका फिर अच्छे से इस्तेमाल नहीं हो पाएगा। तो अभी हम इनकी बात करेंगे कि इसलिए हम मनुष्य को क्या कहते हैं, एक स्पेशल रिसोर्सेज कहते हैं कि एक विशेष संसाधन है। और पीपल आर ह्यूमन रिसोर्सेज, इनको हम क्या कहते हैं कि जो लोग हैं वो हैं क्या है, एक मनुष्य संसाधन है एक। और इन रिसोर्सेज को जो ह्यूमन संसाधन है, मनुष्य संसाधन है, मनुष्य एक संसाधन की तरह काम करता है, इनको क्या चीज़ें हैं कि वैल्यूएबल रिसोर्सेज क्या बनाती हैं। एजुकेशन है, जो शिक्षा है, एजुकेशन एंड हेल्थ, इनको क्या बनाती है, एक वैल्यूएबल रिसोर्सेज बनाती है। और improvement of the quality of people skills so that they are able to create more resources is known as human resource development. कि जब हम क्वालिटी ऑफ पीपल स्किल, कि जब हम लोगों की, हम मनुष्यों की जो क्वालिटी है, कौन सी क्वालिटी, कि किसी चीज़ को कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, जो उसकी स्किल्स हैं, उनका दिमाग है, उनकी जो ब्रेन को और शार्प बनाते हैं, ये इनको हम ह्यूमन रिसोर्स ऑफ डेवलपमेंट कहते हैं। जैसे कि पहले कोई काम करने में हमें पाँच दिन लगते थे, अभी हमें दो दिन लग रहे हैं। तो फिर मीन इसका मतलब तो यही हुआ ना कि वो उस काम को करने का उसने और इजी वे ढूंढ लिया है, जिससे कि वो काम और तेज़ी से किया जा सकता है। तो मीन्स कि ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की उस इंसान का डेवलपमेंट हुआ है, तो इसे हम मानव संसाधन विकास कह सकते हैं। अब बात करेंगे कंजर्विंग रिसोर्सेज कि जो कंजर्विंग रिसोर्सेज क्या होते हैं कि ये जो अ, संसाधन है उनका संरक्षण। संरक्षण क्या होता है कि हमने उन रिसोर्सेज को बचा कर रखना है। अब ये ज़रूरी तो नहीं कि ये जो संसाधन है वो हमने अभी पढ़ा, पढ़कर आए कि रिसोर्सेज होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल। अगर हम इन रिसोर्सेज को ऐसे ही इस्तेमाल करते रहेंगे, बर्बाद करते रहेंगे, ध्यान से इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो फिर आने वाली पीढ़ियों के लिए वो संसाधन बचेगा ही नहीं, सब कुछ नष्ट हो जाएगा, तबाह हो जाएगा। तो हम देखेंगे कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट वेरी इंपॉर्टेंट, सतत पोषणीय विकास हिंदी में कहते हैं इसे, कि जब भी हम किसी भी संसाधन का बहुत ही ध्यान से इस्तेमाल करते हैं, उसकी जो रिक्वायरमेंट है हम उसको प्रेजेंट में, उसकी वर्तमान में उस चीज़ को हम, हमें कितनी नीड है। अभी ये तो नहीं कि हमें, हम अंधाधुंध उन रिसोर्सेज की एक्सप्लोटेशन कर रहे हैं, शोषण कर रहे हैं कि हाँ हमें अब मौका मिला है, हमारे यहाँ जो पेट्रोलियम के जो भंडार हैं वो हमें मिल गए हैं, अब हम तो बस यहाँ से पेट्रोलियम है वो निकालते ही रहेंगे, जैसे कि सऊदी अरेबिया जैसी, ईरान, ये लोग कर रहे हैं कि ये अंधाधुंध दिन रात बस पेट्रोलियम का जो निकालते जा रहे हैं। फिर एक टाइम ऐसा भी तो आएगा कि जब ये पेट्रोलियम और ये जो गैसेज हैं, ये जो ईंधन है, ये सभी ख़त्म हो जाएंगे, तो फिर उस समय हम क्या करेंगे? तो फिर हमारी जो आने वाली फ्यूचर में जनरेशन है उनको फिर इस्तेमाल करने के लिए कुछ मिलेगा ही नहीं। तो इसलिए हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना चाहिए कि ऐसा विकास जिसमें हम फ्यूचर में रहने वा-, फ्यूचर में जो आने वाली, फ्यूचर से जो आने वाली जनरेशन है, जो हमारी पीढ़ियाँ होंगी, उनके लिए हम इतने संसाधन बचा के रख सकें कि वो भी आएँ और उन उनको इन संसाधनों की कमी ना हो। अब हम देखेंगे कि जो using resources carefully giving the time to get renewed is called resource conservation. अभी हमने ऊपर देखा कि, अ, संसाधन संरक्षण होता क्या है, कि हम जब टाइम देते हैं कि किसी संसाधन को, पहली बात तो एकदम उनको ध्यान से इस्तेमाल करना है, ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, जितनी हमें ज़रूरत है हम उसका इस्तेमाल उतना ही करेंगे और उसको थोड़ा टाइम देंगे उस रिसोर्सेज को कि वो थोड़े टाइम बाद वो खुद से क्या हो सके, खुद से वो दोबारा बन सके। और balancing the need of use resource to use resources also conserve them for future is called sustainable development, कि हम बैलेंस बना कर रखते हैं कि हमें कितना इस्तेमाल करना है और कितने टाइम के लिए इस्तेमाल करना है। ठीक है, कि हम ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे, उसे हम अभी हम पढ़कर आए कि उसे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं, कि रिसोर्सेज का इस तरह यूज़ करना कि आने वाली जो जनरेशन है उनके लिए भी वो रिसोर्सेज अवेलेबल हों, मौजूद हों।
और यहाँ पर बहुत सारे तरीके हैं हम रिसोर्सेज को बचा सकते हैं, जैसे कि रिड्यूसिंग कंजप्शन, कि हम उन जो जो भी हमारे पास रिसोर्सेज हैं हम उनका कम इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़रूरी तो नहीं कि हम, अगर हमें ज़रूरत ही नहीं है तो हम फिर भी उन रिसोर्सेज को निकालते रहें, जितनी ज़रूरत है हम उतना रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर सकते हैं, संसाधनों का। और रिसाइकलिंग, कि हम एक रिसोर्स को भी दोबारा से इस्तेमाल भी कर सकते हैं। रीयूजिंग थिंग, हम उन चीज़ों को जो चीज़ें रीयूज़ की जा सकती हैं, दोबारा यूज़ की जा सकती हैं, उनको हम दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि पेपर है, पेपर किन से बनता है? पेपर बनता है ट्री से। अगर पेपर को हम दोबारा उसको क्या करते हैं, रिसाइकल करते हैं ना, रिसाइकल या उसको रीयूज़ भी कर सकते हैं, उन पेपर्स का कहीं और इस्तेमाल भी किया जा सकता है। तो इस तरह हम इन संसाधनों को बचा सकते हैं। क्या कर सकते हैं? संरक्षण कर सकते हैं। अब हम some principle of sustainable development की कुछ सिद्धांत हैं इन सस्टेनेबल डेवलपमेंट के, कि हम जब भी सतत पोषणीय विकास करेंगे तो हमें क्या-क्या करना चाहिए। जो उसका मेन सिद्धांत है वो क्या है कि हमें सभी जो जीव हैं उनकी सभी की क्या करनी चाहिए, रिस्पेक्ट करनी चाहिए। और improve the quality of human life, जो मनुष्य का जो जीवन है उसको इम्प्रूव करने का प्रयास करना चाहिए। Conserve the earth vitality and diversity, कि हमें जो अर्थ की डाइवर्सिटी है, जो विभिन्नता पाई जाती है, हमें उसे भी संरक्षित करके रखना चाहिए। Minimise the depletion of natural resources, की जो हमारा प्राकृतिक संसाधन है उसका जो नष्ट किया जा रहा है, उसको बहुत ही तेज़ी से बर्बाद किया जा रहा है, तो हम उसको कम कर सकते हैं। Change personal attitude and practice toward the environment, कि जो हमारा एटीट्यूड है, ठीक है, हम उसको चेंज कर सकते हैं, कि हमें जो एनवायरनमेंट है उसको हम ऐसा मान सकते हैं कि हमें इसे बड़े ध्यान से केयरफुली यूज़ करना है, कि हमें इसे बर्बाद नहीं करना। Enable communities to care for their own environment, कि हम आ, सभी को ये बता सकते हैं कि हमें ये हमारा खुद का एनवायरनमेंट है, हमने इसे बचा कर रखना है, ठीक है। इन सभी बातों का हम ध्यान रख के जो प्राकृतिक संसाधन है, हमारा जो पर्यावरण है, प्राकृतिक पर्यावरण, हम इन्हें बचा सकते हैं। हमें पर्यावरण ने इतना कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट दिया हुआ है, मुफ्त में दिया हुआ है, तो हम इनको बचाकर अच्छे से इस्तेमाल क्यों नहीं कर सकते। तो ये हमारी ड्यूटी है, इसलिए ये हमारा लेसन था, समाप्त हो गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन था। अभी हम इसके कुछ क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। Why are resources distributed unequally over the earth? जो रिसोर्सेज हैं वो अनइक्वली क्यों रिसोर्सेज हैं जो जो बटे हुए हैं, क्योंकि यहाँ की जो टोपोग्राफी है, जो फैक्टर हैं जो निर्धारित करते हैं कि यहाँ पर कौन सा संसाधन होगा, वो अलग-अलग है। जैसे कि वहाँ का टेरेन है, जो वहाँ की जो स्थलाकृति है वो अलग है, और वहाँ का क्लाइमेट, ठीक है, इन सभी जो कारक हैं, ये सभी कारक क्या करते हैं, इनको वहाँ पर कितनी वर्षा हो रही है, ठीक है, ये सभी बातें हमें इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड, अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं। What are the resources, what is resource conservation, कि पर्यावरण संसाधन संरक्षण क्या है कि हमने संसाधनों को बड़े ही ध्यान से केयरफुली यूज़ करना है, जितनी ज़रूरत है उतना ही इस्तेमाल करना है और बहुत सारे तरीके अपनाने हैं जिससे कि वो जो संसाधन है उनका उनकी बर्बादी ना हो, कि हम संसाधनों को कम इस्तेमाल कर सकते हैं, लोगों को जागरूक कर सकते हैं। तो इस तरह से इसे हम रिसोर्स कंजर्वेशन कहते हैं। What are human, why are human resources important, कि जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं वो क्यों इंपॉर्टेंट हैं। जो रिसोर्सेज हैं, जो हमारे संसाधन हैं, उनका इस्तेमाल तो करना तो ह्यूमन नहीं है, इसलिए जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उस ह्यूमन रिसोर्सेज को जो केयरफुली है with the help of intelligence, कि हम जिसी भी रिसोर्सेज को जो इस्तेमाल करना है वो सभी ह्यूमंस के हाथ में है। तो ये इसलिए जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। व्हाट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत पोषणीय विकास क्या है कि जब हम इस तरह से विकास करें कि जब हम आने वाली जो जनरेशन है उसके लिए हम उन संसाधनों को बचा कर रख सकें, ठीक है, कि हमें आने वाले जो जनरेशन है उनको प्रॉपर वे में वो संसाधन इस्तेमाल करने का मौका मिले, इसे हम क्या कहते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं। Tick the correct answer. Which one of the following does not make substances a resources, कि इनमें से कौन सा है कि जो नहीं बनाता सब्सटेंस ऑफ रिसोर्सेज, कि संसाधन का वो नहीं है, सब्सटेंस नहीं है। तो रिसोर्सेज क्या होते हैं, जिनकी यूटिलिटी होती है, वैल्यू भी होती है, पर क्वांटिटी में इसका इतना ज़्यादा नहीं बताया गया कि जो which of the following does not make substance और रिसोर्सेज, को ये क्वांटिटी किसी रिसोर्सेज को नहीं बनाती, ठीक है, तो क्वांटिटी होगा इसका सही answer. Which one of the following is a human made resources, कि निम्नलिखित में से ह्यूमन मेड जो मनुष्यों ने बनाया है वो कौन सा है। क्या medicine to treat cancer, cancer के लिए जो दवाई बनाई गई है वो, स्प्रिंग वाटर जो फुहारा है, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो उष्णकटिबंधीय जंगल है वो जो वन है। तो इसका सही आंसर क्या है, मेडिसिन टू ट्रीट कैंसर, इसको ह्यूमन रिसोर्सेज ने बनाया है, मनुष्यों ने बनाया है। Complete the statement, non renewable resources are, कि हमने ये पढ़ा था, रीन्यूएबल रिसोर्सेज पढ़ा था और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज पढ़ा था। तो इसमें से नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कौन सा होगा, गैर नवीकरणीय साधन संसाधन, those which are limited stock भी बहुत ही कम है, मेड बाय ह्यूमन बींग्स, कि ये इनको ह्यूमन बींग्स ने बनाया है, और direct from non living things, कि ये नॉन लिविंग थिंग्स से बने हुए हैं। तो ये कौन से हैं, जो कि बहुत ही लिमिटेड स्टॉक में है, कौन से, बहुत ही थोड़े से हैं, इसे हम नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहते हैं। और रिन्यूएबल रिसोर्सेज कौन से थे, कि जो दोबारा से बन जाते हैं, दोबारा से कुछ टाइम के बाद वो बन जाते हैं, जैसे कि जो हमारा विंड थी, सनलाइट है, ये सभी क्या है, ये सभी रीन्यूएबल नवीकरणीय संसाधन है। तो चलिए हम अब हम अपना सेशन समाप्त करते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएं। अगर आप आशा करता हूँ आपको बहुत कुछ समझने में समझने को मिला होगा। अगर आपको फिर भी कुछ समझ ना आया हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपका उसका ज़रूर जवाब दूंगा। Thank you so much for watching. God bless you all.